फ्रेंड, आज एक बात आपसे शेयर करते हुए मुझे अंदर से बहुत ज़्यादा दुख महसूस हो रहा है। समझ नहीं आ रहा कैसे आपसे बात कहूँ, क्योंकि आज हमारे समाज की इतनी दुर्दशा हो चुकी है जिसमें इन, लोग इंसान तो बहुत दूर की बात है, जानवरों तक को नहीं छोड़ रहे हैं। जानवरों के साथ भी वो जघन्य अपराध कर रहे हैं जिसका कुछ कहा नहीं जा सकता है। घटना हमारे आंखों की देखिए। कल जब हम नेपाल, मेरे हस्बैंड की पोस्टिंग नेपाल से वापस आ रहे थे, रात करीब आठ बज के पैंतीस मिनट की बात है, वहाँ से निकलने के कुछ ही दूरी पे हाईवे पड़ता है। उस हाईवे पे जैसे आया, अंधेरा था बहुत ज़्यादा, लाइटें जल रही थी दूर दराज तक, लेकिन गाड़ी की रोशनी से हमने देखा एक गाय बीच सड़क के थोड़ी सी किनारे पे पड़ी हुई है और उसकी जो बछिया है, छोटी सी एक बछड़ी है, वो तड़प रही है रोड के इधर उधर। एकदम से हस्बैंड ने बोला, अरे कोई जानवर है, रुको रुको, रुक जाते हैं, क्योंकि कई लोग अनदेखा करके इग्नोर करके चले जाते हैं ऐसी घटनाओं को कि हमें ना इस मुसीबत में पड़ना चाहिए। ऑलरेडी हस्बैंड पुलिस वर्दी में थे, तो एक फ़र्ज बनता है कि हम देश की रक्षा कर रहे हैं, हम क्राइम को ख़त्म करने का काम कर रहे हैं, तो हमारा यह फ़र्ज बनता है कि हम इन चीज़ों को देखें। हस्बैंड ने गाड़ी रोकी, मेरा एक छोटा बच्चा है आठ साल का और दो मेरी बेटियां हैं, जो एक टेंथ में पढ़ती है, एक इलेवेंथ में जाएगी, एक टेंथ में गई है। तो जैसे हम वहाँ से निकले तो एक गाय बिल्कुल तड़पड़ाती हुई, तड़पती हुई, और बहुत दुख हुआ। मैंने हाथ फेरा और सोचा कि उसे गाड़ी में पानी का बोतल पड़ा है, उसे पिलाऊं, हो सकता है उसे क्या तकलीफ है, समझ नहीं आ रहा था, अंधेरा बहुत था। मैंने अपने मोबाइल की लाइट ऑन करी, देखा तो एक गाय पड़ी थी और जो लग रहा था गाय वो प्रेग्नेंट थी, उसके पेट में बच, बछड़ा बच्चा था। तो बहुत दुख हुआ अंदर से, मेरे बच्चे सब रोने चिल्लाने लग गए, गाय को तड़पते देख के छोटा बच्चा भी रोने लग गया। बहुत अंदर से एक दुख का एहसास हुआ। तो दोस्तों मैंने फिर कोशिश करी, लेकिन तुरंत उस गाय ने अपने प्राण त्याग दिया और उसकी जीभ बाहर निकल गई। और जब हम घर आए हैं साढ़े ग्यारह बजे रात, मेरे बच्चों ने भी, हमने भी, किसी ने खाना नहीं खाया, क्योंकि उस घटना को हम भूल ही नहीं पा रहे हैं। मेरे हस्बैंड रात हमें छोड़ने आए थे, सुबह उन्हें छः बजे निकलना था, फिर से रिटर्न डेढ़ दो सौ किलोमीटर दूर पड़ता वहाँ से। तो मतलब उन उनसे भी गले से, हमारे हलक से एक निवाला नीचे नहीं उतरा, क्योंकि गौ माता जिसे हम पूजते हैं, जिसकी पूजा करते हैं, जिसका दूध पीते हैं, माँ स्वरूप है। क्योंकि जो बच्चे की माँ, जो अपने बच्चे माँ के दूध के बिना जिन्हें नसीब नहीं होता, वो गाय का दूध पी के अपना पहला ज़िंदगी में कदम रखते हैं, ज़िंदगी को आगे जीते हैं।
तो वही गौ माता इतनी दर्दनाक स्थिति में हमने अपने आंखों के सामने उसे दम तोड़ते हुए देखा कि वो घटना को अब कभी भूला नहीं जा सकता। ऑलरेडी मैंने दो गाय पाली थी, मैंने बहुत सेवा की है गौ सेवा, मेरे दिल से अंतरात्मा से मुझे जानवरों से लगा हुआ है, प्यार है। कहीं पे चीज़ें दिखती है तो मुझसे रहा नहीं जाता है, चाहे कुछ भी हो, कोई भी बात हो, झेलनी पड़े सहनी पड़े, वो बात की बात है, लेकिन कोई हमारे आंखों के सामने प्राण त्याग रहा है और उसको ज़रूरत है हमारी, तो हमें आना चाहिए इन चीज़ों का आगे। तो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ अंतरात्मा ने झकझोर दिया। और दोस्तों क्या कहूँ, कहते हुए भी मतलब कुछ आप महसूस कर सकती हूँ, बताने में भी कुछ कह नहीं सकती कि क्या मुझे फील हो रहा है। तो लोग इतनी दरिंदगी कैसे कर सकते हैं। जब देखा गौ माता की पीठ में खरोच के निशान थे, चोट थे, ब्लड आ रहा था उसका, और उसकी बछड़ी, हाईवे था बीच रोड में, गले में छोटी सी रस्सी थी बछिया की, होगी पाँच छः महीने की या छः सात महीने की बछिया होगी। और वो गाय मुझे दोबारा प्रेग्नेंट लग रही थी और वो बच्चियाँ रोडों में भाग रही थी और बुरी तरीके से भाग रही थी। अब क्योंकि जिसकी माँ घायल है, बेहोश है, तो बच्चे की स्थिति क्या होती होगी फील कर सकते हैं जिनके पेरेंट्स हैं। तो दोस्तों बहुत दुख हुआ क्योंकि मेरी भी बचपन में माँ चली गई थी, तो माँ के लिए, बच्चे के लिए माँ का दर्द क्या होता है अच्छी तरीके से समझ सकती हूँ। और वो बच्चियाँ भाग रही थी तो मेरी बेटी चिल्लाने लगी बड़ी वाली, अरे उसको रोको रोको रोको, कार में बिठा लो, उसे घर ले जाते हैं, कोई मार देगा। मतलब वो एक दर्दनाक हादसा मुझे अपने आंखों में ऐसा लगा हमारे परिवार के साथ ही कोई घटना घटित कर रही है। और कोई छोटा जानवर या छोटी चीज़ होती हम कार में रख के उसे ले आते, लेकिन एक छोटा गाय का बच्चा बड़ा ही होता है, आप जानते हो, कार में उसे रखा नहीं जा सकता। हमारे सामने बड़ी अजीब स्थिति थी कि क्या करे क्या नहीं करे। दिल इतना दुखी अंदर से अंतरात्मा को हिला देने वाला दर्द था, मैं दोस्तों बयान नहीं कर सकती। और जिस भी व्यक्ति की गाड़ी से यह हुआ, क्या वो इंसान को थोड़ा दर्द का एहसास नहीं हुआ होगा? गाड़ियों के खरोच के निशान थे बहुत दूर तक, रोड किनारे गाय पड़ी थी आउटसाइड में, और उसको पूरा इससे एक अंदाज़ा लगा लिया था कि उसका एक्सीडेंट हुआ था। उसने मतलब जब प्राण त्याग के तो गाय का गोबर पोटी निकल रहा था और उसके आंखों से आंसू बह रहे थे। वो दर्दनाक मंजर आंखों से जा ही नहीं रहा है। और मैं इसी वजह से किसी की वीडियो पे भी नहीं जा पाई, किसी की लाइव में भी नहीं जा पाई, कहना पड़ा मैं नहीं आ, मतलब मजबूरी है। ऑलरेडी मैं नेपाल से साढ़े ग्यारह बजे रात घर पहुंची, आठ बजे पौने आठ बजे वहाँ से रास्ते लगी थी, रात साढ़े ग्यारह बजे हम घर पहुँचे तो हम लोग उससे खाना नहीं खाया गया। गाय जैसे जानवरों के साथ ऐसा व्यवहार, लोग रोडों पे चलते हैं, गाड़ियाँ आना धुंध चलाते हैं, रात का समय होता है, जानवर भी हो सकता है, इंसान भी हो सकता है, जिसके अंदर प्राण है उसको दर्द का एहसास तो होता ही है।
क्या उसे नहीं देखना चाहिए था उतर कर? और हम वहाँ पे पंद्रह बीस मिनट रुके, बच्चे आए, जाने को तैयार नहीं थे, बोल रहे थे मम्मा रोड में हम ऐसे छोड़ के नहीं जा सकते हैं, वो देखो आप कुछ करो कुछ करो, मतलब इतनी बुरी तरीके से बच्चे चीख रहे थे कि वो दिल को कलेजे को चीरने वाला दर्द था। और मेरी बेटी मुझसे लड़ भी गई कि आप इस ऐसे रोड में छटपटाती हुई गाय को छोड़ रहे हो, ऑलरेडी गाय ने हमारे आंखों के सामने में दम तोड़ा, जिसमें कहते तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का वास होता है, वो गौ माता ने हमारे नज़रों के सामने दोस्तों दम तोड़ा। फील नहीं कर, फील जो कर रही हूँ बयान नहीं कर सकती हूँ। और जिसने भी किया, क्या उसको नहीं देखना चाहिए था कि हो सकता उसे तुरंत ही ट्रीटमेंट मिल जाता है, किसी डॉक्टर को बुला लेते या वो देखते, उसके गले में हलक में पानी डालते तो हो सकता थोड़ी बहुत वो बच सकता। वो देखता, जरा सोच समझ के चलता रोड पे क्या चीज़ पड़ा है, इतना अन्ना धुंध, इतनी बड़ी गाय जैसी चीज़ किसी को नहीं दिखी, इतनी बुरी तरीके से ठोक दिया उसे। उसके बच्चे की हालत जो बच्चियाँ थी छटपटा रही थी, उस दर्द का एहसास जो दिल में है वो मैं बयान भी नहीं कर सकती। दोस्तों बहुत दुख होता है, आप जो भी रात को निकलते हो बाहर और ड्राइव करते हो, लॉन्ग ड्राइव पे जाते हो, जो भी है अपने इर्द गिर्द देख के चलें, क्योंकि हर इंसान में जान होती है, अगर किसी में जान है तो दर्द का एहसास ज़रूर होता है। हम अपने आप में महसूस करें कि अगर वो स्थिति हमारे साथ घटी होती, हमारे साथ ये घटना घटी होती तो कैसा फील होता। तो आज आप मुझे अलग से बैकग्राउंड में देख रहे होंगे क्योंकि मैं अपने घर आ चुकी हूँ और मेरे घर में आ, मेरी पूरी जो आ, इस समय पूरी फैमिली है, इस वजह से मैं ऊपर जहाँ मेरे दो मंजिला तैयार हुआ था वहाँ बैठी हूँ। इसका बैकग्राउंड आप देख रहे होंगे, अभी यहाँ पे काम चल रहा है, आधा पूरा भी नहीं हुआ, इसलिए मैं यहाँ पे आई हूँ। तो मुझे लगा कि मैं आप लोगों से चीज़ें शेयर करूँ। हम अगर चलते हैं, ड्राइविंग करते हैं तो प्लीज़ अपने इर्द गिर्द देख कर चलें, क्योंकि कोई प्राणी कितना जिस पे जान होती है तो कितना तकलीफ भी होता होगा। और दोस्तों ये गौ माता जिस पे हम कई करोड़ देवी देवताओं को पूजन करते हैं, उसके गोबर का हम शुभ समझते हैं, उसके गोबर को पूजा के काम में लिया जाता है, उसके गौमूत्र को पूजा के काम में लिया जाता है, उसके दूध से पलते हैं हर कोई प्राणी, तो उसको कितनी तकलीफ हुई होगी, उस तकलीफ को महसूस करते हुए दिल में वो दर्द मैं कभी भूल नहीं सकती अपनी लाइफ में। और ऑलरेडी मैं जानवरों से मैं बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, बहुत तकलीफ़ होती है अगर कोई जानवर मेरे सामने में ऐसी घायल स्थिति में आए, लेकिन वो तो दम चो हमारे नज़रों के सामने में उसने दम तोड़ा। फिर मेरे हस्बैंड बोले अब हम क्या कर सकते हैं ऐसी स्थिति में, क्योंकि हम ले जा नहीं सकते, कार में वो चीज़ जा नहीं सकती। रात के साढ़े ग्यारह बजे का समय है, छोटा बच्चा भी डर रहा था वो सब देख के। मेरे छोटे बेटे को रात भर उल्टियाँ हुई है और उसने मतलब वो ठंड में हम बारिश में भीग भी गए थे, बच्चे को उल्टियाँ भी हो गई और मतलब वो चीज़ माइंड से जा ही नहीं रहा है। तो दोस्तों प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए जो रात को ड्राइविंग करते, क्या उनको नहीं चाहिए था कि कुछ सोच समझ के चलते हो? या फिर अच्छा इतना बड़ा हुआ तो इतनी बड़ी गाय क्यों नहीं उन्हें दिखी? ये चीज़ें थोड़ी सोच समझ के करते तो उस प्राण, उसके प्राण बच सकते थे। उस एक माँ से बच्चा बिछड़ा, वो बच्चियाँ तड़प रही थी पक्का कोई ना कोई गाड़ी वाला उसे, क्योंकि वो इतना ज़्यादा डर गई थी वो बच्चियाँ, कभी इधर कभी उधर भाग रही थी, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आ रही थी और हम अपनी कार में नहीं ला सकते थे, हमें सौ सौ डेढ़ सौ किलोमीटर दूर जाना था। बहुत तकलीफ हुआ। प्लीज़, और जिन जो भी गाय पालते हैं, जानवर पालते हैं, प्लीज़ ऐसे अपने जानवरों को सड़कों पर ना छोड़ें, क्योंकि आप ज़िंदगी भर उनका दूध पीते हो, लास्ट में मरने के लिए उन्हें छोड़ देते हो। ऐसे ना करें, क्योंकि कुछ कहीं ना कहीं गौ हत्या का पाप आप पर भी जाता है। गौ हत्या का पाप हंड्रेड परसेंट जाएगा आप पे। बहुत दुख हुआ कि हम अपने आंखों के सामने में दम तोड़ते हुए देखे उस गौ माता को और बचाने नहीं पाए, तो इस बात का अफसोस जीवन भर रहेगा। हालांकि हमारे हाथों में कुछ भी नहीं था, जब हम आए तो एक दो बार उसने पलक झपकी छटपटाई तो फिर वो डेथ कर गई थी, उसकी जीभ बाहर आ गई थी। कोई हमारे मेरी फैमिली से मानने को तैयार नहीं थे कि ये गाय डेथ हो गई। तो फिर जब मैंने हाथ से टच किया तो मैंने कहा नहीं ये नहीं रही, क्योंकि उसकी जीभ बाहर आ गई थी। बहुत बुरा लगा दोस्तों। आप प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए ऐसी दर्दनाक स्थिति किस तरीके से दिल को झकझोर कर देती। तो थैंक यू दोस्तों, आपने बहुत प्यार दिया मेरे चैनल को बहुत, क्योंकि जब भी मैं वीडियो लाती हूँ तो कुछ गुस्से में या कुछ इस तरीके की सिचुएशन में लाती हूँ। आज एक गौ माता के साथ एक घटना घटी तो बहुत तकलीफ हो रहा है अंदर से बताने में। तो थैंक यू आप लोगों का, आपने बहुत प्यार दिया। डेली दो बजे लाइव आती हूँ मैं, लाइव का टाइम चेंज करने वाली हूँ। अगर मैं दो बजे लाइव नहीं आई तो डेली दस साढ़े दस बजे लाइव आऊँगी और डेली मैं आठ बजे मेरा वीडियो आता तो अपने वीडियो में प्यार बनाइए, क्योंकि मैं समाज के लिए कार्य करती हूँ। मैंने विकलांगों के लिए एनजीओ बनाया है, विकलांगों को सपोर्ट करने के लिए चैनल बनाया। अगर इससे कोई अर्निंग होगी तो लाइव में तो मैं उनको मदद ज़रूर करना चाहूँगी। थैंक यू आप लोगों का, इसी तरह अपना प्यार बनाए रखिए। दिल से आप लोगों का धन्यवाद।